इन जगहों पर भूल कर भी ना हंसें, वरना बहुत बड़ा पाप लगेगा। नंबर एक, शमशान में भूल कर भी नहीं हंसना चाहिए। किसी व्यक्ति के दाह संस्कार में शमशान के अंदर या फिर शव यात्रा में भूल कर भी नहीं हंसना चाहिए। इससे मृत व्यक्ति का अपमान होता है। जो व्यक्ति शमशान या शव यात्रा में हंसता है, वह सौ पापों के बराबर पाप का भागीदार बनता है। नंबर दो, मंदिर में भूल कर भी नहीं करना चाहिए हंसी ठिठोली। मंदिर एक ऐसा स्थान होता है जहां पर व्यक्ति आध्यात्मिक शांति का अनुभव करता है। मंदिर ईश्वर से वंदना करने और ध्यान लगाने का स्थान होता है। इसलिए किसी भी धर्म स्थान पर जाकर कभी भी हंसी ठिठोली नहीं करना चाहिए। इससे न केवल आप स्वयं ईश्वर से जुड़ाव नहीं कर पाते हैं, बल्कि दूसरों के ध्यान में भी बाधा उत्पन्न होती है। नंबर तीन, सत्संग या कथा में जाने पर ना करें हंसी ठिठोली। यदि कहीं पर कथा या फिर सत्संग आदि हो रहा हो तो वहां पर इधर उधर की बातें और हंसी ठिठोली नहीं करनी चाहिए। ऐसे में आप स्वयं का नुकसान तो करते ही हैं, साथ ही पास में बैठे लोगों को भी दिक्कत होती है। सत्संग और कथा में जाने पर गुरुवाणी को ध्यान से सुनना चाहिए, अन्यथा आप ज्ञान से वंचित रह जाते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।